देख लिया कि अरे इसने तो मेरे टैंक को बर्बाद करके जा रहा है।
बर्बाद कर
मारा गोला, हमीद का बायां हाथ दाहिनी टांग।
हम्म।
लेकिन लाल बहादुर शास्त्री ने बोला नो, लड़ाई ख़त्म, तीन दिन और चलेगी, ताकि देखता हूँ और कितने टैंक तुम्हारे टूटते हैं। रसुल्लन बेगम बिल्कुल यंग थी। टैंक वाले बोल दिए थे कि अब गन वाले पीछे चलो, हम आ रहे हैं अब।
हम्म। हम आ रहे हैं।
भाई एक से एक बलि होते हैं ना, तो पैदल सेना भी चढ़ गई गाड़ियों में, जो भी मिला चीज़ उस पर चढ़ गई अपने आदमी, और गने भी जो हैं पीछे हो गई, लेकिन हमीद फंस गया।
और क्या। हम्म। हम्म। अच्छा।
संजोग तकदीर नहीं चल पाया।
शायद इतिहास रचने के
हाँ ये हो सकता है, मुकदमे आ गया उधर से टैंक, तो हमीद ने अल्लाह का नाम लेकर के मारा गोला चेन पर, चेन पर मारा।
हम्म। टैंक। हम्म। मतलब चेन ही, ही सबसे कमजोर था उन सब के मन।
चेन, क्योंकि चेन को ज़्यादा टेम्परिंग करेंगे तो टूट जाएगा, टूट जाएगा, ज़्यादा टेम्पर वाली चीज़ नहीं चलती है।
हार्ट हो जाएगा ज़्यादा।
तो इसलिए वो लूज टेम्पर था तो गोला लगाया और टूट गया।
टूट गया।
अब जब टूट जाएगा चेन तो टैंक चलेगा ही नहीं, जब टैंक चलेगा नहीं तो उसके आदमी बाहर भी नहीं जाएंगे और गोला भी लोड नहीं करेंगे, क्या करेंगे, वो हिलेगा ही नहीं, तो एक ही रेंज में बैरल खड़ा रहेगा वैसे ही।
हम्म। कुछ नहीं, उसी में रह जाएंगे।
इसलिए तब वहाँ से ड्राइवर बोला सर किधर चलना है, बोला दाहिने गाड़ी मोड़ो। तो जब दाहिने मोड़े तो दूसर का टैंक आ गया सामने, तो उसको भी चेन पर ही मारा।
सामने। हम्म। अच्छा, सेम काम।
सेम काम, वो चेन पर सिखलाई ही थी कि चेन पर ही मारो और मार करके तुरंत सौ मीटर दूर भागना है, नहीं तो ऑटोमेटिक हथियार का।
हम्म। हम्म। अच्छा। ओ, जो हथियार उसमें था ऑलरेडी लगा।
हमीद ने ज्यों ही एक एक हाँ दाहिने मुड़ा, मुड़ने के बाद में तीसरा टैंक जो है हमारा इंडिया का और पाकिस्तान का दोनों आपस में टक्कर मार रहे थे आपस में, कि अब तो ये होगा कि जिसकी मेट्रोलॉजी कमज़ोर होगी वो टूटेगा।
मुड़ा। अच्छा। वो ध्वस्त। हम्म।
लेकिन जब टक्कर मार रहे थे आपस में, और तब तक हमीद ने देख लिया कि ये तो पाकिस्तान का टैंक हमारा टैंक भिड़ा हुआ है, तो पाकिस्तान के टैंक वाले तो पीछे नहीं देखेंगे, क्योंकि हमीद पीछे था पाकिस्तान के टैंक के, और हमारे वाले देख ले रहे थे इंडिया वाले।
हम्म। हम्म।
ये हमीद ने जब देख लिया कि हमारे टैंक को बझाया हुआ है, तब हमीद ड्राइवर को बोला गाड़ी रोको।
हम्म।
गाड़ी रुकवाया, अपने वहाँ से उतारा।
अच्छा।
ये बहुत दिलेरी का काम है, नॉर्मल नहीं है लड़ाई।
हाँ, वहाँ पे लड़ाई के मैदान में उतर जाना हथियार छोड़ के अपना।
हाँ, ग्रेनेड निकाला कमर से और ले गया गाड़ी, टैंक का हुड खोला पाकिस्तान के और हाँ ऊपर और उसी में डाल दिया।
हम्म। जो ऊपर होता है। अच्छा।
चार सेकंड में फटता है ग्रेनेड, तो तीन सेकंड अपने हाथ में रखा और चौथे में डाल दिया।
डाल दिए।
एक दो तीन चार, हो गया चार सेकंड। यही टाइम हम लोग
तब तो उनको भी नुकसान होगा ना वहाँ पे रहेंगे तो।
क्या जब ये बोला एक दो तीन चार, हुड बंद।
अच्छा।
चाँप कर रखा था कि साला कोई बचकर खोल न दे, ऐसे दबा कर रखा।
हाँ।
जब खून की धारा बह गई तो हमीद जो है नी, नीचे उतरकर अपनी जीप के पास, जीप तो सौ मीटर दूर खड़ी है, अपनी जीप के पास गए हैं।
हम्म।
और वहीं जीप के पास जब जा रहे थे तब तक चौथे टैंक वाले ने देख लिया कि अरे इसने तो मेरे टैंक को बर्बाद करके जा रहा है।
बर्बाद कर
मारा गोला, हमीद का बायां हाथ दाहिनी टांग उड़ गई।
मतलब कैसे?
दौड़ते हुए जा रहे थे ना, तो दौड़ेगा तो आगे पीछे हो, यहाँ होगा ना।
अच्छा, एक तो आगे पीछे होगा। हाँ।
बायां हाथ और दाहिनी टांग गायब, उड़ गई, गिर गया हमीद।
हम्म।
ड्राइवर ने सफ़ेद झंडा निकाला और गाड़ी पर लगा दिया, ये सबके पास होता है।
जी। हाँ।
और ड्राइवर दौड़ कर गया, उठा लिया उसको और लेकर चला गया, गाड़ी में रख दिया।
उठाने। हाँ।
और खेमकरण सेक्टर से अमृतसर कोई ज़्यादा दूर नहीं है, अमृतसर हॉस्पिटल हेडक्वार्टर में सब कुछ प्रबंध रहेगा।
हम्म। हम्म। हाँ।
बोला ना कीमती आदमी होते, डॉक्टर बैठे रहेंगे।
हम्म।
जब देख लेंगे कि ये गाड़ी आ रही है तो डॉक्टर तैनात हो जाएंगे इलाज करने के लिए कि कोई डैमेज आदमी आ रहा। तो जब ये अमृतसर हॉस्पिटल जा रहे थे झंडा लगाकर, तो उसने सफ़ेद झंडा लगाया और जब चला गया तो जब बॉर्डर लाइन जिधर साबित हो रही थी कि यहाँ से ये लड़ाई का मैदान है और इधर इधर शांति का मैदान है, तो जब उस लाइन पर गया तो हमारा जो है पुलिस वाला रोक दिया।
इधर से जमीनी मैदान।
ये पुलिस नहीं, मिलिट्री पुलिस वाला रोका।
हाँ।
बोला कहाँ जा रहे हो? तो उसने बोला सर जवान एक घायल हो गया, अस्पताल ले जा रहा हूँ। ये हुआ कि नो, गाड़ी अभी नहीं जाएगी। अब एक खबर जो है धीरे ऊपर वाले अधिकारी के पास पहुंच गई। जयंतनाथ चौधरी जनरल साहब सोचे अपने दिल में कि जहाँ टैंक से टैंक भिड़े हैं वो आदमी जिंदा थोड़े ही बचेगा। बोला कि रोको गाड़ी को, मैं आ रहा हूँ। जयंतनाथ चौधरी गए, ड्राइवर को बोले सुनो क्या हुआ? बोला कि सर तीन पेटेंट टैंक को अब्दुल हमीद ने तोड़ दिया है।
अच्छा।
अब उसी समय जयंत नाथ चौधरी जो है पिस्टल निकाले, बैरी पिस्टल उसको बोलते हैं, और आकाश में फायर किए जिस साइड में वो बोला था, तो कुछ दूर तक रात का दिन हो जाता है, उजाला एकदम लगी होती है, उजाला हो गया।
अच्छा उसमें लगी होती है उजाला हो जाएगा हाँ,
उजाला हो गया तो देख लिया एक दो तीन टैंक टूटे हुए हैं।
टूटी।
अब जब इतना पता चल गया तो अलाउंस हो गया, सब सेट हैं। सेटों में जब पता चल गया सबको कह रहे पटेन टैंक तो साले चूहे की तरह मर रहे हैं।
<laughs> हाँ,
तो मेजर आसाराम त्यागी ने अपनी चालीस गनों से अमेरिका का पचहत्तर पेटेंट टैंक घेरा डलवा दिया था।
हाँ।
हौसला बुलंद हो गया सबका।
अरे तीन टैंक टूट जाएगा जहाँ हम सुने कि टूटेगा ही नहीं वो एक आदमी तोड़ देगा।
वह तीन टैंक टूट गया।
हम्म
अच्छा, अब एक खबर चारों तरफ जाएगी। अब जब तीन टैंक टूटा है तो दिल्ली खबर पहले गई।
हम्म
शास्त्री को बोला गया कि शास्त्री अमेरिका का पेटेंट टैंक ध्वस्त पड़े हैं। तो शास्त्री जो है खबर की कनाडी को, अमेरिका को।
हम्म
कनाडी बोला कि शास्त्री लड़ाई रोको, मैं देखना चाहता हूँ कि कैसे टूट गए, जबकि हमारे इंजीनियर बोल रहे हैं कि इसको तोड़ने के लिए कोई गोला है ही नहीं, कोई वैज्ञानिक बनाया ही नहीं।
हाँ, हम्म हम्म।
बारे बाबा, वैज्ञानिक बाबा थे जो वैज्ञानिक बनाए थे।
अच्छा बाबा जी।
तो अरे हम लोग उनको हर जगह सलाम करते हैं बाबा को।
क्यों नहीं क्यों नहीं वही तो हमारे देश को हथियार दिए हैं एक।
तो जब ये बताया गया कि तीन पे टेन टैंक टूट गया तो शास्त्री ने खबर किया वहाँ, तो वहाँ से खबर आई कि शास्त्री जी आप सुबह छः बजे लड़ाई रोको, क्योंकि ढाई बजे टूटा है टैंक और एक कुल कहानी होते होते साढ़े चार बजे गया था।
हम्म हम्म। अच्छा उसमें वो जो बता रहे थे आप एक बार कि वायरलेस पे हुआ कि param Veer chakra विजेते
हाँ, वो तो उसी समय जयंत नाथ चौधरी ने तुरंत ही खबर किया,
कैसे किया बताइए तो आप।
कहा कि परम मर्म प्रांत Veer Abdul Hamid param vir chakra विजेता धामपुर।
<laughs> तो आपको अगर आप सुने होंगे तो क्या आप पे बीती होगी।
तो साढ़े चार बजे जब सुने तो एकदम शक रह जाएगा, एकदम साक लग जाएगा कि अरे है, गांव का आदमी गया।
हम्म
बहुत अफसोस होता है चंद सेकंड के लिए। लेकिन हम लोग मोर्चे में थे, मोर्चे में थे हम लोग भाई।
हम्म, तो उस समय
तो एक बोला क्या हो गया रे?
हम्म
बोला यार हमारे गांव का एक आदमी मर गया। बोला कोई बात नहीं, बहुत मरेंगे। तो उसमें एक हरियाणा का था, मरा, मेरे गांव का तो तीन मर गए, तो मैं क्या करूं? आपस में यही होता है।
हाँ
तो अब हम लोग जो है वहाँ पर, अब शास्त्री ने बोला कि नो, लड़ाई नहीं रुकेगी। लाल बहादुर शास्त्री ने अपने ऊपर लेकर के
हम्म।
तीन दिन लड़ाई अधिक करवा दी, नहीं तो दस तारीख खत्म हो जानी थी लड़ाई, छः बजे सुबह ही।
हम्म।
लेकिन लाल बहादुर शास्त्री ने बोला, नो, लड़ाई ख़त्म, तीन दिन और चलेगी, ताकि देखता हूँ और कितने टैंक तुम्हारे टूटते हैं और क्या होता है। लेकिन तीन के बाद कोई टैंक टूटा नहीं, कैप्चर होते गए, क्योंकि डर गए सब।
हम्म। क्या? <laughs>
हमारी आरसीएल गन है, एक गन जो है दो दो टैंक को घेर कर रख दी।
आरसीएल गन।
आरसीएल गन वही जो रखा हुआ है ना, वही जीप में है।
हाँ।
तो इस टाइप की नहीं है, वो दूसरे टाइप की थोड़ा होती है, वो तो एक मॉडल रखा है। तब जा कर के लड़ाई जो है तेरह तारीख को शांत हुआ, तेरह सितंबर को सीज फायर हुआ साढ़े बारह बजे रात को। तब जा कर के हम लोग जब शांत हो जाता है तो अपने अपने जगहों पर आए, अपने अपने कंपनियों में आएंगे, तो वहाँ पर आराम किए।
हम्म।
जब आराम किए करने के बाद में ये हुआ कि भाई अब्दुल हमीद का किट बिस्तर ले जाना है, उसके गांव पहुंचाना है।
हम्म। हम्म।
कोई है अगर उस गांव का आदमी फौजी तो उसको साथ लगाओ, क्योंकि हवलदार जो था वहाँ का ग्रेनेड का, वो दक्षिणी भारत का था, नॉन हिंदी वाला नहीं था।
साउथ। हम्म।
नॉन हिंदी वाला था तो वो क्या जानेगा, कहीं सामान ऐसा न हो।
हम्म।
तो तेईस हज़ार का चेक और उसका सामान लेकर के हम आए, गांव धामूपुर आए।
हम्म। हम्म।
आने के बाद हम लोग यहाँ तो कैंप पड़ा हुआ था,
हम्म।
सबने कैंप में अपने अपने ड्यूटी कर रहे थे। कानगो, लेखपाल, बैंक वाले और ये मतलब सुचेता कृपलानी उस समय गवर्नर थी, वो भी आ गई।
गवर्नर, हाँ।
तो आने के बाद में उनको पता चल गया कि सामान उसका आ रहा है, हो सकता है बेशक हवाई जहाज़ से उड़कर जाते आते हों, लेकिन उस समय सारे हाजिर थे।
हम्म। हम्म।
हमारे पास हमारा जो जनरल ग्रेनेडियर का था यहाँ पर बैठा हुआ, फुल जनरल नहीं, वो उसको लेफ्टिनेंट जनरल बोलते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो इनके घर पे क्या बीती होगी, कुछ ऐसा आपको याद है जो बताइए हमें।
हाँ, अरे क्यों नहीं भाई, घर पर तो ये हुआ कि जब देखी रसुल्लन बेगम बिल्कुल यंग थी, यंग थी, यंग में, हालांकि उसके चार बेटे और एक पेट में था, बाकी जो है तीन बच्चे बाहर और एक लड़की थी, सबसे जेठी लड़की है, अभी जिंदी है।
हम्म। हम्म।
तो पांच लड़के थे, लेकिन फिर भी वो यंग थी एकदम। तब उसने जो है रोना शुरू कर दी देख करके। और दूसरा गांव का हम भी फौजी वर्दी में थे ही हम लोग, और देख कर रोने लगी। तो यही सब बात है बाबू। <laughs>
अच्छा, तो आप जैसे बता रहे थे गोली वोली लगी है।
हम्म, गोली लगी है। गोली जिस समय हम लोग बोले ना कि लड़ाई में तो सभी जाते ही हैं, तो अपने यहाँ जब लेटे हुए थे और दुश्मन का भाई जमावड़ा अमृतसर साहिब बोला ना कि बाघा बॉर्डर नज़दीक है वहाँ से, तो जब बाघा बॉर्डर से हम लोग आगे बहुत क्रॉस कर गए थे तो गोली जो है हमको लगी वहाँ पर।
हम्म। हम्म।
जब Abdul Hamid गुजर गए ना तो हमारे गांव वाले भी ऐसा बोलते थे कि ओहो ये भी मर जाएंगे अब, अब खाली क्योंकि पता चल गया था कि अस्पताल में हो गए हैं, ते हुआ कि ये मर जाएंगे।
अच्छा आप
तो भाई टेलीग्राम टेलीग्राम ही था ना, तुरंत फैक्स किए कि गणेश को गोली लगी है, तो गांव में डाकिया आकर के बताएगा सबको।
हम्म।
तो यही सब बातें हैं।
तो गोली कैसे लग गई आपको?
<laughs> गोली हम लोग ज़मीन पर लेटे हुए थे, बंदूक लिए हुए थे, दुश्मन की गोली आई और हमारे बंदूक के बैरल में लगी गोली, और बैरल से एक तिनका छिटक करके पेट में लग गया।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। अच्छा, तो थोड़ा उसे आप दिखा सकते हैं कहाँ पे लगा है?
<laughs> देख ला,
चलिए भाई लाओ इधर देखो थोड़ा सा,
अरे राम, ये
यहाँ हटाइए हाथ, देखें यहाँ पे। दोस्तों देख रहे हैं कितना बहादुरी का काम हमारे जवानों ने किया है। <laughs> जो गोली अगर दुर्भाग्यवश अगर अच्छे जाकर सटीक लगी होती तब तो क्या बताएं।
हाँ, तब तक
तो यही रहा कुछ, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है तीन मेडल है। यहाँ पे इस पे लिखा गया है 1965 और एक लिखा गया है पूर्वी पाकिस्तान, पश्चिमी पाकिस्तान।
उन्नीस
ये तीनों हमारा जो मेडल है इंडियन गवर्नमेंट ने दिया है, बाकी ये सब मिलिट्री का है। तो ये रह चुके हैं,
ये सब सब इंडियन गवर्नमेंट ही देगी।
हाँ मतलब मिलिट्री को द्वारा दिया जाए।
देखिए हाँ, ये ये स्टार जो है लड़ाई के ही मिलते हैं, लड़ाई का स्टार है और ये मिलिट्री का है।
अच्छा, ये लड़ाई का स्टार है, ये जो मिलिट्री स्टार है। अच्छा।